मोदी सरकार के पावर में आने के बाद india के अपने नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ टाइम टू टाइम जो टाइज़ हैं वो डाउनग्रेड होते रहे हैं। लेकिन पिछले 48 घंटों के अंदर एक नई चीज़ हमें ये नज़र आई कि कम से कम तीन मुल्कों के साथ india के टाइज़ 48 घंटों के अंदर थोड़े से डाउनग्रेड हुए हैं और उनके साथ india का एक फड्डा हुआ है और ये फड्डा हुआ है पानियों के अंदर। एक तो उनका फड्डा Pakistan और China के साथ हुआ है और ये फड्डा असल में india ने ख़ुद इनिशिएट किया, उन्होंने स्टार्ट किया। हो ये रहा था कि China से Pakistan की तरफ एक कार्गो जहाज़ आ रहा था और उस जहाज़ ने ऑफलोड कर रहा था गालिबन कुछ चीज़ें, कमर्शियल जहाज़ था, तो वो मुंबई के पोर्ट पे खड़ा हुआ था। तो अचानक से india की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ के लोग उस जहाज़ पे चढ़ के आ गए और Pakistan की तरफ जाने वाले उस कार्गो को अपनी तहवील में ले लिया, ज़ब्त कर लिया उन्होंने। और इसका इल्ज़ाम इन्होंने ये लगाया कि यहाँ पे ड्यूअल यूजेज वाला सामान जा रहा था, यानी ऐसा सामान जो कि इंटरनेशनल लॉज के हिसाब से वो कहते हैं ममनुआ है, प्रोहिबिटेड है, और इसके अंदर बैलिस्टिक मिसाइल और ऐसी चीज़ें जा रही थी जो कि न्यूक्लियर एनर्जी के हवालों से भी इस्तेमाल होती रही है। अच्छा, China और Pakistan ने इस तरह के भूंडे इल्ज़ामात को रद्द कर दिया है और Pakistan ने कहा है कि इसके अंदर जो भी चीज़ें थी वो कोई ऐसी नहीं थी कि जो कि ममनुआ हों, प्रोहिबिटेड हों। और उन्होंने कहा कि ये जो ट्रांजैक्शन हुई है ये प्रॉपर बैंकिंग चैनल्स के ज़रिए हुई है, कोई खुफिया ट्रांजैक्शन भी नहीं थी, सारा कुछ नीट एंड क्लीन काम हुआ है। इन्होंने बिला वजह हमें यहाँ पे आ, तंग करने की कोशिश की है। डेक्कन हेराल्ड ने रिपोर्ट किया है कि Pakistan China outcry over India seizure of dual use items aboard vessel. Pakistan condemned what it called India's high-handedness and the unjustified seizure of commercial goods. China too subtly criticized India's move to seize the dual-use item that could have been used in the nuclear weapons and ballistic missile program of Pakistan. Pakistan का जवाब क्या था इस पे, india की इस हरकत पे? उस पे डेक्कन हेराल्ड रिपोर्ट कर रहा है पाकिस्तानी ऑफिशियल को कोट करते हुए कि this is a simple case of import of a commercial lathe machine by a Karachi based commercial entity which supplies parts to the automobile industry in Pakistan. Mumtaz Baloch, a spokesperson of the Ministry of Foreign Affairs of the government of the neighboring country, said in Islamabad on Sunday. Specifications of the equipment clearly indicate its purely commercial use. The transaction was being conducted through transparent banking channels with all the relevant documentation. यहाँ पे india के पॉलिसी मेकर्स को सोचने की ज़रूरत है। देखें, यहाँ पे अगर कोई ड्यूबियस किस्म का सामान होता तो क्या कोई सेंसेबल बंदा, कोई सेंसेबल मुल्क ऐसे कॉन्फिडेंशियल मटेरियल को क्या दुश्मन मुल्क के पोर्ट के ऊपर भेज देता कि वहाँ पर ये घूम घाम के उस पोर्ट से होके आ जाए फिर हमारे पास? ऐसा होता है कभी? अगर Pakistan को बिलफर्ज, मैं एक हाइपोथेटिकल बात कर रहा हूँ, अगर Pakistan कोई ऐसी खुफिया चीज़ मंगवा भी रहा होता तो वो तो डायरेक्टली China से Pakistan आती ना, india के पोर्ट पे वो क्यों खड़ी होती? कॉमन सेंस की बात है। ये जो जहाज़ था ये मुंबई के एक पोर्ट पे खड़ा हुआ था जहाँ से ये सामान उन्होंने कब्ज़े में लेने की कोशिश की है। तो ये ऐसे ही भोंडे किस्म की हरकत थी, तंग करने वाली हरकत है। इसके अलावा इसमें ऐसा कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिसको इस तरह से हवा बना के और इशू बनाया जाता है इसका। अच्छा, इन्होंने एक तो ये हरकत की है। दूसरी हरकत इन्होंने की है maldives के साथ। पिछले दिनों india ने maldives के जो पानी है उसके अंदर उनकी नेवी घुस के आ गई थी, काफ़ी अंदर घुस के आ गई थी और maldives ने एक्सप्लेनेशन भी मांगी थी india से कि आप क्या कर रहे हैं, हमारे स्पेशल economic zone के अंदर आपकी नेवी के जो लोग हैं वो घुस के आए हैं, तो ये क्यों घुस के आए हैं। अब आ, कल ये हुआ है गालिबन कि india की जो फिशिंग बोट्स थी, अब वो फिशिंग बोट्स थी या वो जासूसी कर रहे थे खुदा जाने, जो भी था, वो तेरह मील अंदर घुस के आ गए maldives के पानियों के, तेरह मील अंदर। यानी उन्होंने एक और घुसपैठ की हरकत की है, लेकिन इस मरतबा धर लिया maldives ने उनको। उनकी जो फिशिंग बोट्स थी, सो कॉल्ड जो भी था, फिशिंग बोट थी या जासूसी की बोट्स थी, जो भी था, ऐसा होता है ना अक्सर आजकल फिशिंग बोट्स के भेस में या किसी और भेस में भी जासूसी हो रही होती है समंदरों के अंदर। तो मुख्तलिफ मुल्क जो हैं वो एक्स्ट्रा कॉशियस होते हैं कि उनकी ज़रा भी उसके पानियों के अंदर घुसपैठ ना हो। तो ये जैसे ही इंडियन बोट्स अंदर आ गई तो maldives वालों ने धर लिया और पकड़ के ले गए उनको कि क्यों आप हमारे एरिया के अंदर घुस के आए। तेरह माइल, वो भी ये एक दो माइल की बात नहीं है, तेरह माइल। इसका मतलब है कि ये डेलिबरेटली घुसे हैं, उनको पता था कि ये maldives के पानी है। इतना अंदर कोई अगर डीप घुस के आ जाए ना तो इसका मतलब यही होता है नॉर्मली कि उनको पता होता है। बिजनेस टुडे ने स्टोरी लगाई है कि Indian vessel seized for fishing in Maldivian waters report. The seizure of the boat may further affect the bilateral relations between New Delhi and Male. कहते हैं Maldives National Defence Force has apprehended an Indian fishing boat for fishing inside the Maldives exclusive economic zone, Male based Adhadhu reported on Sunday. The boat was uh, apprehended 13 miles inside the Maldives Special Economic Zone to the east of Ha Alif Kela Island on Saturday. अच्छा, maldives के हवाले से एक और भी आपको यहाँ पर ख़बर बता दूं कि india का जैसे ही maldives ने बेस खाली करवाया है, वहाँ पर एक मिलिट्री बेस था ना जिसको खाली करा के और वहाँ पे उन्होंने सिविलियंस को बिठा दिया है, तो मिलिट्री वालों को निकाल दिया वहाँ से। तो जैसे ही maldives ने अपना बेस खाली कराया है तो वो जो लक्षद्वीप है, जो कि गालिबन 130 किलोमीटर या इस तरह से डिस्टेंस है मा, maldives और लक्षद्वीप के जो आइलैंड्स हैं, तो लक्षद्वीप के ही एक आइलैंड के ऊपर india ने मिलिट्री बेस बनाने का फैसला कर लिया है। इंडियन नेवी ने अनाउंस कर दिया। वेनसडे को वो मजीद डिटेल्स देंगे कि किस तरह का बेस होगा, क्या होगा, वो मीडिया में गालिबन रिपोर्ट्स आ जाएंगी, इंडियन मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। लेकिन यह कंफर्म है कि वहाँ पे वो एक बेस बना रहे हैं। वहाँ मॉरिशस के अंदर अलग से इनका बेस ऑपरेशनल हो गया है, छोटा सा बेस बनाया उन्होंने, और ये डिफरेंट है, ये नया आ रहा है यहाँ पे लक्षद्वीप के अंदर। एबीसी न्यूज़ ने रिपोर्ट किया है कि India to build new naval base close to Maldives amid tensions over China ties. India announced plans for a new naval base off the country's southwest coast and close to Maldives as tensions are running high over between Delhi and the island nation. तो ये China और maldives दोनों को गालिबन इन्होंने इंडियन मीडिया कह रहा है कि हमने ये मैसेज दिया है यहाँ पे बेस बना के लक्षद्वीप के अंदर। लेकिन China को एक और उन्होंने उनके साथ एक और पंगा उन्होंने लिया है। वो पंगा ये लिया है कि मोदी सरकार ने इंडियन मीडिया को बोला हुआ है कि आप ताइवान के मिनिस्टरों का आप इंटरव्यूज़ करें और उनको चलाते रहें। हालांकि India officially one China policy को मानता है। एक तो पिछले दिनों उन्होंने कोई लेबर डील करने के हवाले से भी कि india सप्लाई करेगा लेबर ताइवान को, इस हवाले से भी बातचीत चल रही है, तो वो मामला अपनी जगह पे। लेकिन ये नया मामला हुआ है, ताइवान के मिनिस्टरों को वहाँ पर जो गवर्नमेंट है उसको इलीगल रिजीम मानता है China और उनको वो घुसपैठिए मानते हैं China वाले। तो india उनको वैसे मुल्क नहीं मानता, ना ही उनको कोई वो अहमियत इस तरह से देते रहे। लेकिन रिसेंटली हमने देखा है कि प्यार की पींगे india ताइवान के साथ बढ़ा रहा है और उनके मिनिस्टरों के इंटरव्यू इंडियन मीडिया के ऊपर छप रहे थे। तो इस पे China ने एतराज़ किया और China के एतराज़ में ताइवान वालों ने रिस्पॉन्स किया है कि आ, हम लोग आपके पपेट्स नहीं हैं कि आप जो बोलेंगे हम करेंगे, आप ज़रा दूर रहें, हम अलग एंटिटी हैं अपनी और आपके कहने पे हम इंटरव्यूज़ नहीं देते, हम अपनी मर्ज़ी से देते हैं। इंडिया टुडे ने इस पे रिपोर्ट किया, not your puppets, Taiwan as China objects to interview with Indian media. China has raised objection to an Indian media channel interviewing a Taiwanese official saying it violated the one China principle. बिल्कुल ठीक बात है, वायलेट हो रही है यहाँ से one China policy. India officially मानता है वन China पॉलिसी को, लेकिन अगर आप वन China पॉलिसी को मानते हुए इस तरह की हरकतें करें कि सेपरेटिस्ट है ना China की नज़र में, तो ताइवान वाले सेपरेटिस्टों के इंटरव्यू मेन स्ट्रीम मीडिया पे लगाएंगे तो इस पे ऑब्जेक्शन तो आएगा। तो पिछले 48 घंटों के अंदर आपने देखा कि कम से कम तीन मुल्कों के साथ पंगा india ने लिया हुआ है, उनके साथ उनके टाइज थोड़े से डाउनग्रेड हुए हैं और तीनों india के नेबरिंग कंट्रीज हैं एक तरह से। Pakistan के साथ उनके टाइज वो जहाज़ वाले मसले पे डाउनग्रेड हुए और China के साथ हुए वो भी जहाज़ वाला मसला प्लस ये ताइवान वाला मसला, और तीसरा ये maldives के साथ india के टाइज पिछले 48 घंटों के अंदर मज़ीद ख़राब हुए हैं। और इस सब का क्रेडिट वैसे किसी और को नहीं, मोदी सरकार को ही जाता है। उनकी ये जो नेबरिंग कंट्रीज़ को इरिटेट करने वाली पॉलिसीज़ हैं ये india के नेशनल इंटरेस्ट में बिल्कुल भी नहीं है।